कश मैं कानपुर आ गई हूँ नहीं हूँ यहाँ ठीक है।
हाँ, मैम किस कार्यक्रम में आए हैं आप?
आईआईटी कानपुर में प्रतिवर्ष अंताग्नि नाम से उनका अपना कल्चरल फेस्टिवल होता है, तो उसी के लिए मैं आई हूँ।
बात कल बात कर लेना कल बात कर लेना पहले।
आज उन्होंने मुझे निमंत्रित किया है और क्योंकि ये प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है और पूरे देश के जितने आई आई टीएंस हैं वो आज यहाँ पर बड़ी संख्या में आए हैं, तो मंत्री होने के नाते और इनके आतिथ्य को मैंने स्वीकार किया है और मैं आई हूँ इन लोगों के बीच में।
मैम मीटू का जो बवाल चल रहा है पूरे देश में, इसको आप कहाँ तक सही मानती हैं और मीटू में लोग जो जिम्मेदार हैं उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, क्या मानती हैं आप?
आप तो देखिए ना, इस पर तो बहुत सारा संवाद हो ही रहा है। हर व्यक्ति को अपनी बात और अपनी अभिव्यक्ति करने का अधिकार है और अगर महिलाएं या बेटियां या लड़कियां कुछ कुछ समय के बाद निकल कर बोल रही हैं तो मैं समझती हूँ गंभीरता से उनकी बात को सुनना चाहिए। लेकिन जिस पर आरोप लग रहा है या जिनका नाम आ रहा है उनको भी अपना पक्ष रखने का अधिकार होना चाहिए। और फिर निश्चित रूप से जब हमारी सरकार खुद कह रही है कि हर जगह हम लोग एक ग्रीवियंस सेल हर संस्था में बनाएंगे, तो मुझे लगता है कि इस संवाद से आने वाले समय में महिलाएं अब बहुत सुरक्षित होंगी वर्क प्लेस पर।
कॉलेज का है
आखिर सुप्रीम कोर्ट ने अगर विशाखा केस में जजमेंट दिया कि ग्रीवेंस सेल होना चाहिए, तो इसके मतलब कुछ तो होता ही है।
ठीक है पर टाइम पे ही जाना चाहिए नहीं तो एक घंटा
और ये एक बड़ा विषय भी है कि जहाँ महिलाएं काम करती हैं वहाँ कहीं ना कहीं उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो ये इसके बाद मैं सोचती हूँ काफ़ी परिवर्तन आएगा और सुरक्षित होगा महिलाओं का काम करना।